हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है टारगेट CLASSES में। इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन के अंतर्गत अर्थशास्त्र के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, जो आगामी रेलवे की परीक्षा के साथ-साथ अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। रंगमंच में यवनों के प्रभाव से यवनिका शब्द प्रचलन में आया, यह शब्द किस के लिए उपयोग किया जाता है? रंगशाला, प्रेक्षागार, पर्दा, दर्शक दीर्घा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पर्दा। क्वेश्चन नंबर दो, भव्य दृश्य, विद्वान, अतिनाटकीय, भारी भरकम, भड़कीली सीनरी तथा प्रत्येक अंक में झांकी किस थिएटर विधा की विशेषताएं हैं? बंगाली थिएटर, यूरोपीय थिएटर, पारसी थिएटर, आधुनिक हिंदी थिएटर। इसका राइट आंसर होगा option C, Parsi theatre. Question number तीन, निम्न में से कौन सी भारत की एकमात्र ईसाई लोकनाट्य शैली है? विथि नाटकम या कुटियाट्टम, मुदालाय पाया या चविट्टू नाटकम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर चार, भारत में निर्मित प्रथम रंगीन फिल्म थी? मदर इंडिया, मुगले आजम, देवदास, किसान कन्या। तो कौन सी प्रथम रंगीन फिल्म थी? किसान कन्या। ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर पांच, किस गवर्नर के कार्यकाल में 1921 ईस्वी में कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण कार्य पूरा हुआ था? एल्गिन, कर्जन, मिंटो, रीडिंग। इसका राइट आंसर होगा option D, Reading. Question number छह, कांगड़ा शैली जो कि गुलेर शैली का परिष्कृत रूप थी, के चित्रों का मुख्य विषय क्या था? प्रेम, धर्म, लिप्सा, क्रूरता। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर सात, झूलती मीनार निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? गोलकुंडा, लखनऊ, इलाहाबाद, अहमदाबाद। तो ये कहाँ पे है? ये है अहमदाबाद में। ऑप्शन डी हो, सही होगा। क्वेश्चन नंबर आठ, रासलीला, याओसंग, लाई, हरोबा आदि त्योहार किसके हैं? असमी लोगों के, करबी लोगों के, मणिपुरी लोगों के या बोडो लोगों के? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मणिपुरी लोगों के। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? सूरजकुंड मेला फरीदाबाद हरियाणा में लगता है। देवी धुरा मेला चंपावत धनपत उत्तराखंड में आयोजित होता है। चपचार कूट त्योहार मिजोरम में मनाया जाता है। केला देवी मेला धौलपुर राजस्थान में आयोजित होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर दस। निम्न में से किस त्योहार को मध्यकालीन भारत में सुल्तान बलबन ने शाही पर्व के रूप में मनाने का प्रचलन प्रारंभ किया था? दीपावली, दशहरा, नवरोज, ईद उल जुहा। तो इसका राइट आंसर होगा option C, Navroz. Question number ग्यारह। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हेमिस उत्सव लद्दाख के हेमिस मठ में मनाया जाता है। हेमिस उत्सव बोधिसत्व अमिताभ के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक। क्वेश्चन नंबर बारह। जयपुर की विख्यात मीनाकारी का संबंध निम्न में से किस हस्तशिल्प से है? काष्ठ शिल्प, शैल हस्त हस्तशिल्प, वस्त्र रंगाई, आभूषण सज्जा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आभूषण सज्जा। क्वेश्चन नंबर तेरह। संगम काल में का, कारूगर वीडी और आरोवल वीडी किसका प्रतिनिधित्व करते थे? बुनकरों की गलियाँ, सूती वस्त्रों के प्रकार, लोहारों की श्रेणियाँ, प्रतीकात्मक सिक्के। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बुनकरों की गलियाँ। क्वेश्चन नंबर चौदह। प्राचीन काल में निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र वस्त्र निर्माण केंद्र का प्रतिनिधित्व नहीं करता है? पूर्वी भारत, पश्चिमी भारत, उत्तरी भारत या दक्षिणी भारत? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उत्तरी भारत। क्वेश्चन नंबर पंद्रह। शिल्प उत्पादन करने वाली जातियों और बृहद ग्रामीण समुदाय के मध्य सेवाओं और वस्तुओं की आपूर्ति हेतु पारस्परिक लेन देन की व्यवस्था क्या कहलाती थी? महाजनी व्यवस्था, जजमानी व्यवस्था, श्रेणिक व्यवस्था या इस्तमरारी व्यवस्था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जजमानी व्यवस्था। क्वेश्चन नंबर सोलह। हस्तशिल्प से संबंधित निम्न केंद्रों पर विचार करें। चंदेरी, कांचीपुरम, बालारामपुरम, नांदेड़। उपरोक्त स्थान किस हस्तशिल्प के प्रमुख केंद्र हैं? वस्त्र बुनाई, दरी एवं कालीन बुनाई, हाथी दांत की कला या धातु कला। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वस्त्र बुनाई। क्वेश्चन नंबर सत्रह और अंतिम प्रश्न, गंगा यमुना तकनीक का संबंध निम्न में से किस पारंपरिक हस्तशिल्प से है? मृदभांड एवं मृद मूर्तियां, धातु शिल्प, काष्ठकला या चटाई बुनाई। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। दोस्तों, अर्थशास्त्र के अभी तक 155 क्वेश्चन अपलोड किए जा चुके हैं। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे हैं उसका लिंक प्लेलिस्ट में दे दिया गया है, वहां से आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और जो लोग चैनल पर नए हैं उस वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके।